नमस्कार, मैं हूँ सीमा और स्वागत है आपका Good Food Kitchen में। भीषण गर्मी में अपने शरीर को हाइड्रेट रखना बहुत जरूरी है। इसके लिए आपको अपने खान पान में ऐसी चीजों का इस्तेमाल करना बेहद जरूरी है जो कि आपके शरीर को ठंडा भी रखे और लू लगने से भी आपका बचाव कर सके। तो ऐसी एक फायदेमंद चीज है जिसे आप गर्मियों में अपने डेली डाइट का हिस्सा बना सकते हैं और ये खास चीज है bel ka sharbat. तो चलिए बिना देर किए देखते हैं बेल के शरबत बनाने की आसान सी विधि। और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन जोर से प्रेस करें ताकि सबसे पहले मेरी recipe आपको मिल सके। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो के लगभग ये बेल, और बेल आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से पका हुआ है। बेल अच्छी तरह से पका है या नहीं, इसकी पहचान करने का एक तरीका और भी है। ये इसका जो डंठल है ना, आप देखिए इसे मैंने हल्का सा टच किया और ये बिल्कुल इससे अलग हो गया। मीन्स कि ये जो बेल है ना, ये बिल्कुल ही अब तैयार है। तो इसे अब तोड़ते हैं। तो तोड़ने के लिए सबसे बेस्ट है ना कि आप किसी हार्ड सरफेस पे, जैसे कि ये स्लैब है या फिर फर्श के ऊपर, इस तरह से ना जोरों से पटक कर इसे तोड़ लें। तो तोड़ने के बाद ना इन्हें इस तरह से अलग कर लेंगे और इनका ना हमें गूदा निकाल लेना है। तो एक पतीले में चम्मच की सहायता से ना गूदे को निकाल लेंगे। अच्छी तरह से खुरच खुरच कर इनका ना पूरा गूदा हमें निकाल लेना है। तो ये जो बेल होता है ना, ये फाइबर से भरा हुआ होता है और इसकी वजह से ना ये नेचुरल लैक्सेटिव की तरह भी काम करता है। मीन्स कि ये कब्ज से छुटकारा दिलाता है, साथ ही ये मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है। तो इस तरह से ना यह bel ka sharbat पाचन को कई फ़ायदे देता है, इससे गट हेल्थ अच्छी रहती है। और इसको पीने से ना एक फ़ायदा और भी है कि पेट ना बहुत लंबे टाइम तक भरा हुआ महसूस होता है, तो इस वजह से भूख भी कम लगती है। तो ये वेट लॉस में भी बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो बेल का गूदा हमने निकाल लिया। अब इसमें हमें डालना है पानी, और पानी यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 700 एम एल के लगभग। और शरबत को आपको गाढ़ा रखना है या पतला रखना है, उस हिसाब से आप पानी की मात्रा ना कम ज़्यादा कर सकते हैं। पानी इसमें डाल देने के बाद ना इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी ना यहाँ पर मैंने ये एक और ये दो बड़े चम्मच चीनी डाल दिए हैं। अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं या ऐसे भी थोड़े हेल्थ कॉन्शियस हैं ना, तो चीनी बेशक आप स्किप कर दें। और पानी और चीनी डालने के बाद ना इन्हें हमें ढककर 30 से 40 मिनट के लिए छोड़ देना है।
तो ये तकरीबन 40 मिनट के बाद ना इसका ढक्कन हटाएंगे। और चूँकि इसे मैं बिल्कुल ही देसी तरीके से ही बना रही हूँ तो इसे ना इस तरह से हाथों से अच्छी तरह से मसल लेंगे। अगर आप इसे मिक्सी में चलाएं या फिर ब्लेंडर से भी मिक्स करना चाहें ना, क्या होता है ना कि इसमें जो बीज होते हैं ना वो भी मिक्स हो जाएंगे और इसका ना टेस्ट बड़ा कड़वा आएगा फिर। तो बेस्ट है ये देसी स्टाइल का शरबत हम देसी तरीके से ही बनाएं। तो इन्हें हाथों से मसल कर मिक्स कर लेंगे और जो रेशे और बीज हैं ना उन्हें निकालते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं जितने भी रेशे थे ना उन्हें निकाल लिया है। तो रेशों को निकालने के बाद ना इन्हें हमें छान लेना है। और इन्हें छानने के लिए मैंने क्या किया है ना, मेरे पास ना ये मोटे छेद वाला डिब्बा है, तो मैं शरबत को छानने के लिए ना इसका ही यूज करूँगी। इससे क्या होगा कि जो पल्प्स हैं ना वो छनकर अलग नहीं होंगे। अगर यहाँ पे बारीक छन्नी का यूज करें ना तो जो छोटे-छोटे पल्प्स होते हैं ना वो भी छनकर अलग हो जाते हैं। और इन्हें ना छानते वक्त चम्मच से इस तरह से स्टर करते रहेंगे ताकि ये ईजिली छन जाए। तो शरबत को हमने यहाँ पर छान लिया है और अब ये bel ka sharbat तैयार है सर्व करने के लिए। और ये पूरी आपकी चॉइस है, आप चाहें तो यहाँ पे आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि बेल की जो तासीर होती है ना वो ठंडी होती है, तो नेचुरली bel ka sharbat ना आपको ठंडक देगा। तो ये ढेर सारी खूबियों वाला bel ka sharbat बनकर तैयार है। तो देखा आपने, बहुत ही इजी है इसे बनाना और कोशिश करें इस भीषण गर्मी में इसे डेली बनाकर पिए। और साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट्स करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। तो बस इन गर्मियों में अपना ख्याल रखें और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीक एक न्यू recipe के साथ। जय हिंद।